नमस्कार SB News के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं साक्षी दिर्वाण आईए शुरुआत करती हैं आज की कुछ खास ख़बरों से। सूचना पर दमकल की 22 गाड़िया मौके पर पहुँची और रेस्की ऑपरेशन को संभाला। शुरुआती जाच में सामनी आया है कि आगे अस्पताल के बेस्मेंट में लगी। इसके बाद एक ब्लास्ट की आवाज भी आई। नहीं निकल पाया धुआ। बेस्मेंट धुआ निकलने के बाद एक ब्लास्ट हुआ, इसके बाद अस्थिती बिगड़ गई। दोहें के उपर की तरफ जाने की चलते मरीजों को दिक्कत हुई, बचाफ कारणे में रोबोट का भी इस्तिमाल क्या जा रखा है। एहमदबाद के डी सीपी ट्राफिक सफीन हसन भी मौके पर पहुंचे अस्पताल में, आग सुभा साले चार बजे के करीब लगी, इसके बाद 22 दमकल अस्पताल के लिए रवाना की गई। अस्पताल में सही वेंटिलेशन नहीं होने के कारण, बचाफ कारणे में दिक्कत आई, बेसमेंट से धुआ बाहर नहीं निकल पाया, और अस्पताल के अंदर ही जमा हो गया, धुआ इतना जादा था कि छटवी मंजल पर एडमिट मरीजों को भी स्नास लेने में दिक्कत हुई, अभी तक किसी जन्हानी की सूचनास सामने नहीं आई है, अस्पताल में फिलहाल मरीजों किसी रक्षा को लेकर रेस्क्यू चल रहा है, फिलहाल की खमरों में इतना है, आप देखते रहेंगे, ASB News